सिवान के बढ़हरिया हाईवे पर स्कौर्टियों की जोरदार तक्कर मामला है सिवान के बढ़हरिया समीप प्रिभेरिया हाइवे पर दो गालियों का आपस ने जोरदार भिल्ट से लगभग चार लोग गंबीर रूप से घायल हो गए मौके पर पहुंच स्थानिय एवं समाच से भी वव वी आईपी नेता श्रीनिवास यादव ने घायलों को प्रिंज बुलाकर सिवान सदर अस्पताल पहुंचाया जहां चार लोगों में से एक व्यक्ति साहिल राजा खाँ पिता इम्रान खाँ का सदर अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई और वही आदिल खाँ पिता सफियुल खाँ राज गबबर खाँ पिता गौरुल जमशेद खाँ पिता जुरफ खाँ ये सभी सिवान जिले के बढ़ हरिया थाना क्षेत्र के मुर्गिया तोला निवासी है जिनका इलाज अभी सिवान सदर अस्पताल में रहा है बताया जा रहा है कि ये सभी लोग बढ़ हरिया से सिवान जा रहे थे एक महीना पहले भी इसी घटना स्थल पर एक्सिडेंट हुआ था और प्रशासन के द्वारा जन्ता को यहां आश्वासन दिया गया था कि वहां स्पीड ब्रेकर बन जाएगा लेकिन वो अभी तक नहीं बना और आज दुरघटना भी हो गई सिवान में आए दीन ऐसे मामलात सामने आ रहे हैं कि अजय को यहां रहे हैं कि अजय को अबस्ते रहे हैं कि अजय को ड्रेकर प्रेकर रहे हैं झाल झाल